नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news पर। मैं हूं राजमोहन तिवारी, एक बार फिर से हाजिर हूं आपके सामने बिहार का कोरोना अपडेट लेकर। आज 28 अगस्त का कोरोना अपडेट बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। जो नए आंकड़े सामने आए हैं उनकी संख्या है उन्नीस इसके साथ ही पूरे बिहार में कोरोना की कुल संख्या एक लाख तीस हजार आठ सौ अड़तालीस पर पहुंच गई है। बिहार में पिछले कुछ दिनों से लगातार 2000 से कम मामले आ रहे हैं। कल भी मामला जो था वो 2000 से कम था और आज फिर मामला लगभग 2000 से कम आया है। चलिए पहले एक नजर डाल लेते हैं कि पिछले 24 घंटे में किस जिले से कितने नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है उस पर। अररिया तिरासी, अरवल 12, औरंगाबाद 32, बांका 32, बेगूसराय उन्यासी, भागलपुर 121, भोजपुर 31, बक्सर 43, दरभंगा उनचालीस, ईस्ट चंपारण चौरानवे, गया 36, गोपालगंज उनसठ, जमुई उनतीस, जहानाबाद बारह, कैमूर सात, कटिहार चौरासी, खगड़िया चौदह, किशनगंज अट्ठासी, लखीसराय बीस, मधेपुरा पच्चीस, मधुबनी उनहत्तर, मुंगेर बीस, मुजफ्फरपुर छियासी, नालंदा चौवालीस, नवादा सत्रह, पटना दो सौ छियानवे, पूर्णिया सतासी, रोहतास सत्ताईस, सहरसा अड़सठ, समस्तीपुर तैंतालीस, सारण तिरासी, शेखपुरा बीस, शिवहर अठारह, सीतामढ़ी सत्रह, सिवान छत्तीस, सुपौल छत्तीस, वैशाली इकतालीस, वेस्ट चंपारण सैंतालीस। इस तरह पूरे बिहार से पिछले 24 घंटे में उन्नीस नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है। पिछले 24 घंटे में मिले उन्नीस नए मामलों के साथ ही बिहार में कोरोना का कुल संख्या एक लाख तीस हजार आठ सौ अड़तालीस पर पहुंचा। लेकिन इसके साथ ही बिहार में मरीजों के ठीक होने की संख्या भी काफी तेजी से बढ़ी है। बिहार में अब तक एक लाख दस हजार से ज्यादा मरीज ठीक होकर घर भी जा चुके हैं। बिहार में जो एक्टिव केस अभी फिलहाल में है उनकी संख्या है अट्ठारह हजार के आसपास। अगर बात करें बिहार में कोरोना से जान गंवाने वालों की, तो बिहार में अब तक छह सौ बासठ से ज्यादा लोगों ने कोरोना से जान गंवा दी है। और अगर हम जो नए आंकड़े भी स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए हैं उस पर ध्यान दें तो हम पाते हैं कि पिछले 24 घंटे में मात्र दो जिले बिहार के ऐसे हैं जहां पर 100 से ज्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं। एक भागलपुर है जहां पर 121 नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है, तो वहीं दूसरा पटना है जहां पर दो सौ छियानवे नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है। ग्यारह वो जिले हैं जहां पर 50 से 100 के बीच में नए संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में मिले हैं। इसके अलावा बिहार में 25 वो जिले हैं जहां संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में 50 के नीचे मिले हैं, यानी वहां 50 से ज्यादा का आंकड़ा पार नहीं हुआ है पिछले 24 घंटे में, जो कि अच्छी खबर है। कल यह संख्या 24 की थी, आज वो संख्या बढ़कर 25 हो गई है। अगर बात करें बिहार में जो सबसे ज्यादा संक्रमित जिला है तो वो पटना है, जहां पर बीस हजार से ज्यादा संक्रमित मरीज अब तक मिल चुके हैं। हालांकि इसमें से अगर हम बात करें तो लगभग तेईस सौ एक्टिव केस ही बचे हुए हैं। दूसरा है मुजफ्फरपुर, जहां पर 5700 के आसपास मरीज मिले हैं। हालांकि यहां भी एक्टिव केसों की बात करें तो हजार के आसपास ही है। तीसरा है भागलपुर, जहां पर 5000 लगभग 200 के आसपास मरीज मिले हैं, लेकिन यहाँ भी अगर एक्टिव केसों की बात करें तो वो भी आंकड़ा जो है वो 700 के आसपास का आता है। चौथा है बेगूसराय, यहाँ भी 5000 से ज़्यादा संक्रमित मरीज अब तक मिल चुके हैं, लेकिन यहाँ भी एक्टिव केसों की बात करें तो मामला जो है वो लगभग 700 के आसपास का ही है। यानी बिहार में अगर हम देखें तो एक्टिव केसेस की जो संख्या है वो लगातार नीचे होते जा रही है, वो बढ़ नहीं रही है, क्योंकि मामले जो हैं वो अब कम मिलने लगे हैं। कल भी जांच जो है वो एक लाख से ज़्यादा की हुई थी, आज भी जांच एक लाख से ज़्यादा की हुई है, लेकिन उसके जांच के इतने ज़्यादा होने के बावजूद बिहार में मामला जो है वो 2000 के आसपास ही मिल रहा है, जो अब अच्छी खबर कही जा सकती है कि मामला बढ़ नहीं रहा है, वो उसके आसपास ही रह रहा है। हालांकि 100-200 अप डाउन लगातार जा जो है वो जारी रह रहा है, लेकिन कहा जा सकता है कि वो होता रहेगा 100-200 का। लेकिन जब आंकड़ा ये 500, 700 या 1000 का जब डिफरेंस होगा तो चिंता का विषय कहा जा सकता है। अभी फिलहाल कोरोना बिहार में नियंत्रित होता नजर आ रहा है, जो अच्छी खबर है। इसी तरह सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें, मास्क का उपयोग करें, बिहार जल्द ही कोरोना मुक्त होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।